इस वीडियो में हम एचआईवी के एक्सपोजर के बाद एचआईवी का जल्दी पता लगाने के लिए इस्तेमाल करने वाली HIV PCR qualitative test के बारे में बात करेंगे। आप इस वीडियो में क्या जानेंगे कि यह टेस्ट कब करनी चाहिए, इसका विंडो पीरियड क्या होता है, टेस्ट कितनी बार करने की ज़रूरत होती है, एक्यूरेसी क्या है और टेस्ट का खर्चा कितना आता है। सबसे पहले देखते हैं H I one P C R qualitative test में कौन कौन से टाइप होते हैं। काफ़ी बार रिपोर्ट्स में आरएनए लिखा होता है, काफ़ी बार डीएनए लिखा होता है, तो आपके लिए उसके लिए कोई चिंता करने वाली बात नहीं है। आरएनए या डीएनए कुछ भी लिखा हो आपके लिए कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, आप दोनों में से कोई भी टेस्ट करा सकते हो। दूसरा एक आम तौर पर पूछे जाने वाला सवाल है, एच आई वी वन और एच आई वी टू क्या दोनों कराने की ज़रूरत है या नहीं। अक्सर हम H I V one P C R qualitative test कराने के लिए सलाह देते हैं, एच आई वी टू इसीलिए नहीं देते कि भारत में एच आई वी टू बहुत बहुत ही कम दिखने वाला इन्फेक्शन है एच आई वी के वन के कंपैरिजन में। और दूसरा, एच आई वी टू इतना आसानी से फैलता भी नहीं है जितना एच आई वन फैल सकता है, इसीलिए हम आम तौर पर मीन्स के H I V two P C R qualitative test कराने की सलाह नहीं देते। उसकी जगह पे हम 45 दिन पर एच आई वी डी ओ इसके साथ में जोड़ देते हैं, तो एक साथ में दो काम हो जाते हैं। अब आपको अर्ली डिटेक्शंस एच आई वी हुआ है कि नहीं हुआ है, उसके लिए आप कभी भी वायरल लोड का टेस्ट मत कराइए, जो H I V P C R quantitative test से नाम से जाना जाता है। यह टेस्ट वायरल लोड सिर्फ और सिर्फ एच आई पॉजिटिव लोगों के लिए इस्तेमाल करने वाला टेस्ट है। एच आई वी को निदान करने के लिए एच आई वी का वायरल लोड का रिपोर्ट का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। अब टेस्ट कहाँ पर उपलब्ध होती है? यह टेस्ट प्राइवेट लेबोरेटरीज में आपको करानी रहेगी। इसका खर्चा कितना आता है? आमतौर पर इसका खर्चा पच्चीस सौ रुपये से लेकर चार हज़ार रुपये तक का आता है। इस टेस्ट से क्या पता लगाते हैं? यह एक क्वालिटेटिव टेस्ट है, क्वांटिटेटिव टेस्ट नहीं है। ठीक है, तो ध्यान रखिए, एक यहाँ पर जो क्वालिटेटिव टेस्ट आपको कराना है, क्वांटिटेटिव टेस्ट आपको नहीं कराना है। और जो क्वालिटेटिव टेस्ट है उसके अंदर वायरस के जो जीनोम है, जीनोम मतलब रंग सूत्र है, जीनेटिक्स है, तो उस जीनेटिक्स को लेबोरेटरीज में मल्टीप्लाई किया जाता है और उसके बाद उसका प्रेजेंस है कि नहीं वो चेक करा जाता है। तो वो इसलिए है कि वह एंटीबॉडी बनने में टाइम लगेगा, एंटीजेंस की संख्या बहुत ज़्यादा बढ़ने में टाइम लगेगा, तो उससे पहले हमको चेक कराना है। तो इस वायरस के जो रंग सूत्र है, डीएनए है, उसका मल्टीप्लिकेशन लेबोरेटरी में किया जाता है और उसका बाद उसका प्रेजेंस है कि नहीं वो चेक करते हैं। अब विंडो पीरियड का मतलब क्या है? किसी भी इंसान के अंदर वायरस का दाखिल होना और उसको किसी पर्टिकुलर लेबोरेटरी टेस्ट से लेबोरेटरी में पॉजिटिव है ऐसा साबित करने के लिए आपको कुछ दिन का इंतज़ार करना रहेगा और इस इंतज़ार के बाद आपको टेस्ट कराना है। तो जो ये इंतज़ार है इसको आप विंडो पीरियड कह सकते हो। चार्ट में आप दे सकते हो कि H I V R N A सबसे पहले ब्लड के अंदर दिखने लगता है तो उसका विंडो पीरियड सबसे कम हुआ। दूसरा है P twenty four H I V R N A के बाद ब्लड में दिखता है तो उसका विंडो पीरियड उससे थोड़ा अधिक हुआ। और आखिर में H I V antibody blood में दिखता है तो इसका विंडो पीरियड सबसे ज़्यादा है। तो ये टेस्ट कब कराना चाहिए? तो ये टेस्ट आपको एक्सपोजर के 17 डेज के बाद कभी भी करा सकते हो। याद रखिए, कभी भी करा सकते हो, लेकिन आपको पीसीआर टेस्ट की कब ज़रूरत नहीं है। यदि आपके एक्सपोजर के 45 दिन हो गए हैं तो फिर आपको पीसीआर टेस्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप 45 दिन पर आप एचआईवी डीओ और एचआईवी कॉम्बो टेस्ट करा सकते हो। वो आसानी से उपलब्ध है, खर्चा उसका करीबन दस गुना दस गुना कम है। ठीक है, मान लो पीसीआर टेस्ट चार हज़ार रुपये की हो रहा है तो आपको एचआईवी डीओ टेस्ट पाँच सौ रुपये में हो जाएगी। तो फिर इसे किस्सों में आप 45 दिन से अधिक हो गया है तो आप पीसीआर टेस्ट मत कराइए, सीधा एचआईवी डीओ या तो एचआईवी कॉम्बो करा लीजिए। और यदि आपके एक्सपोजर के 90 दिन से अधिक हो गया है तब भी आपको पीसीआर टेस्ट कराने की ज़रूरत नहीं है। तो आपके पास सिंपल सा गवर्नमेंट में इस्तेमाल करने वाला जो किट टेस्ट है, रैपिड टेस्ट है, अलग एंटीबॉडी टेस्ट है, उससे भी आप अपना टेस्ट कंफर्म, आपका स्टेटस कंफर्म जान सकते हो। तो आपको इतना पैसा खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। इसी टेस्ट को अलग-अलग नामों से भी जाना जाता है। काफ़ी बार मीन्स के क्लाइंट्स काफ़ी डरे हुए या तो कन्फ्यूज़न में रहते हैं कि मैं ये नाम था, ये नाम है, ये नाम का कोई टेस्ट कहाँ पे नहीं हो रहा है। तो इस आपको नाम पे नहीं जाना है, सिर्फ देखना है कि एचआईवी का टेस्ट होना चाहिए।
पीसीआर टेस्ट होना चाहिए और टेस्ट क्वालिटेटिव टेस्ट होना चाहिए। ये तीन चीज़ें हैं तो फिर उसके आगे पीछे जो भी लिखा है उससे ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। कुछ लेबोरेटरीज में H I one D N A detected नाम से होता है, कुछ लेबोरेटरीज में H I one R N A qualitative नाम से है, कुछ लेबोरेटरीज में H I V one proviral D N A qualitative test है और कुछ लेबोरेटरीज में H I one proviral D N A test है और इसके अलावा भी कुछ नाम और हो सकते हैं। रेफरेंस वैल्यू जो नॉर्मल रेंज आएगा उसमें आएगा नॉट डिटेक्टेड, मतलब कि ये टेस्ट एक क्वालिटेटिव टेस्ट है तो इसमें कोई वैल्यू नहीं आएगी, इसमें कोई वैल्यू नहीं आएगी, इसमें सिर्फ डिटेक्टेड या नॉट डिटेक्टेड ऐसा ही लिखा हुआ आएगा, उसमें कोई नंबर नहीं आएगा वन टू थ्री फाइव। मान लो किसी ने टेस्ट कराया है और इस टेस्ट में यहाँ पर जो मैं सैंपल रिपोर्ट्स मैंने लिखा दिखाया है तो उसमें रिजल्ट में लिखा हुआ है नॉट डिटेक्टेड। अब नॉट डिटेक्टेड का मतलब ये हुआ कि उस इंसान के अंदर अभी ब्लड के अंदर एचआईवी का वायरस कोई पकड़ा पकड़ में नहीं आया है, एचआईवी का वायरस नहीं है। और डिटेक्टेड का क्या मतलब होता है कि यदि रिपोर्ट के अंदर डिटेक्टेड लिखा हुआ आता है तो इसका मतलब है कि एचआईवी का वायरस डिटेक्ट हुआ है, पता चला है, देखने में आया है, व्यक्ति एचआईवी पॉजिटिव हो सकता है। तो पॉजिटिव के लिए कंफर्मेशन के लिए आगे कौन से टेस्ट कराने होते हैं वो मैं अभी आपको बताता हूँ। अब नॉट डिटेक्टेड रिपोर्ट आए तो क्या करें? यदि आपने सेवनटीन डेज के बाद रिपोर्ट्स कराया है और नॉट डिटेक्टेड आए तो सबसे पहले तो आप निश्चिंत हो जाए और अपना डर को भूल जाए और एचआईवी को भूल जाए। अभी यहाँ पर लगभग पक्का हो गया है कि आपको एचआईवी नहीं है, लेकिन सिर्फ हमने आगे बात किया था ऐसा एच आई वी टू वाला पार्ट को कवर करने के लिए और एक प्रोटोकॉल और गाइडलाइन को कवर करने के लिए आप कराना चाहते हो तो ये 45 दिन पर H I V D O test करा सकते हो, लेकिन 17 दिन का रिपोर्ट आपको नेगेटिव आ जाता है तो उसके बाद आप अपना डर बिल्कुल डर से मुक्त हो जाए, कोई डरे मत, और 45 दिन पर एक सिर्फ प्रोटोकॉल फॉलो करने के लिए आप अपना H I V D O test भी करा लीजिए। अब पॉजिटिव आए तो क्या करें, डिपेंड्स है कि कोई नॉन एक्सपोजर है या नहीं है और कब टेस्ट कराया है, उस हिसाब से एच आई वी डी ओ या तो कॉम्बो या तो एच आई वी वायरल लोड या तो H I V western blot confirmation करने के लिए ज़रूरत पड़ सकती है, लेकिन इसके लिए आपको एक बार डॉक्टर की सलाह लेनी पड़ेगी और डॉक्टर आपको बताएंगे कि आपको कौन से टेस्ट की कन्फर्मेशन के लिए ज़रूरत है। तो इनमें से कोई अपने आप टेस्ट मत चुनिए। इस टेस्ट की एक्यूरेसी कितनी होती है मैंने पहले बताया, यदि ये सेवन टेन डेज़ पर आपने टेस्ट कराया है और नेगेटिव आया है तो आप एच आई वी मुक्त हो ऐसा ही अपने आप को मान सकते हो। सिर्फ एक प्रोटोकॉल फॉलो करने के लिए और एच आई वी टू वाला पार्ट जो कवर करना है उसके लिए आपको 45 डेज़ पर भी एक बार टेस्ट करा लीजिए। और यदि आपका रिपोर्ट पॉजिटिव आता है तो फिर आपको आपका कंफर्मेशन टेस्ट के बाद पॉजिटिव फिर भी आता है तो आपको अपने एचआईवी का इलाज चालू कराना है।
अब एचआईवी के इलाज के बाद भी ये रिपोर्ट भी पॉजिटिव ही रहेगा, ये कभी नेगेटिव नहीं होगा। और एंटीबॉडी रिपोर्ट भी आप कराओगे तो वो भी ये रिपोर्ट आपको जीवन भर रहने वाला है। मैं H I V AIDS specialist doctor Ketan Ranpariya, यदि आप मेरे से Online Consultation करना चाहते हो तो इस स्क्रीन पर दिखाए गए व्हाट्सएप नंबर पर आप मैसेज कर सकते हो। एचआईवी और एड्स पर हर रोज़ हमारा नया शेड्यूल अब है, हर रोज़ दोपहर को एक बजे नया वीडियो या तो लाइव टॉक शो के साथ हम आएंगे। और आखिर में चेतावनी, यहाँ पर कही गई बातें आम जानकारी के लिए है। समय के साथ विज्ञान बदल सकता है। किसी भी जानकारी को अपने जीवन में लागू करने से पहले H I V AIDS specialist doctor से व्यक्तिगत रूप से राय लेना अत्यंत आवश्यक है। Thank you.